नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Self Medicos में। तो ये हमारा salivary gland का फोर्थ वीडियो है, जिसमें आज हम property of the saliva and disorder pathological function of the saliva पढ़ेंगे। यानी पहले हम प्रॉपर्टी पढ़ते हैं सलाइवा की, और उसके बाद हम देखेंगे कि जो हमारा सलाइवा है उसमें जब पैथोलॉजिकल कंडीशन अराइज होता है या फिर उसमें कोई डिजीज़ डेवलप हो जाता है इन सलाइवा, तो कौन-कौन से कंडीशन अराइज होते हैं, तो उसको हम देखेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम प्रॉपर्टी ऑफ द सलाइवा पढ़ते हैं। Thousand to fifteen hundred M L of the saliva secretion per day and approximately one M L per minute, यानी कि वन डे में approx one litre to one point five litre saliva का सिक्रेशन होता है। और दूसरी बात करें, saliva has the acidic pH, ठीक है, ये इंफॉर्मेटिव सारा जितना भी पॉइंट है प्रॉपर्टी ऑफ द सलाइवा, ये इंफॉर्मेटिव पॉइंट है, तो इसलिए आप इसको दोस्तों रिमेंबर कर लीजिएगा, ठीक है। तो saliva has the acidic pH, ये हो गया from six point three to six point eight five, मतलब uh, हम इसको बोल सकते हैं कि स्लाइटली एसिडिक होता है, क्योंकि देखिए ये हाईली एसिडिक नहीं है। सिक्स पॉइंट थ्री फाइव ये स्लाइटली एसिडिक है। स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है इसका point zero one point zero zero two two one point zero one two. Tonicity मतलब ये कैसा होता है, हाइपर किस प्लाज्मा का कैसा होता है, हाइपोटोनिक होता है, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करते हैं हाइपोसेलिवेशन की। देखिए हाइपोसेलिवेशन सुनते हैं मतलब कि जहाँ सलाइवा का सिक्रेशन रिड्यूस हो जाए, तो reduction in secretion of the saliva is called hypo salivation, ठीक है। तो किस किस कंडीशन में हाइपोसेलिवेशन होता है उसकी बात करते हैं। सबसे पहले कुछ ऐसा कंडीशन अराइज होता है जिसमें कि टेम्पोररी हाइपोसेलिवेशन होता है, यानी कि वो बाद में फिर नॉर्मल सलाइवा सिक्रेशन होने लगता है, लेकिन टेम्पोरली क्या होता है वो सलाइवा का सिक्रेशन डिक्रीज हो जाता है या फिर बिल्कुल फिनिश हो जाता है। तो हम देखते हैं temporary hyposalivation. Emotional condition like fear, यदि हम कोई बात होता है या फिर किसी भी कारण से हम डर जाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, हमारा हाइपोसेलिवेशन होता है, ठीक है। हाइपोसेलिवेशन मीन्स कि वहाँ पे जो सलाइवा का सिक्रेशन है वो डिक्रीज होता है। सेकंड है हमारा डिहाइड्रेशन, यानी हमारे बॉडी में वाटर की कमी जब होती है तो उस टाइम भी हमारा हाइपोसेलिवेशन होने का कंडीशन हो सकता है या फिर खतरा बना रहता है। थर्ड पॉइंट हमारा फीवर है, यानी कि जब फीवर भी हाई होता है बॉडी में या फिर फीवर लाइक कंडीशन अराइज होता है बॉडी में, तो उस टाइम में हाइपोसेलिवेशन हो सकता है। फिर अब बात करते हैं हम परमानेंट हाइपो सेलिवेशन की, यानी कि ऐसा हाइपोसेलिवेशन कि जब ये हाइपोसेलिवेशन हो जाता है तो ये परमानेंटली होता है, यानी कि फिर ये दोबारा ठीक नहीं होता है। तो चलिए इसको देखते हैं। फर्स्ट है इसमें सियालोली ठीक है, परमानेंट हाइपोसेलिवेशन में जो हमारा फर्स्ट है सियालोलिथियासिस, इसमें क्या obstruction of the salivary salivary duct है, यानी कि जो हमारे salivary gland से सैलिवरी डक्ट अराइज होता है, ठीक है। सैलिवरी क्या है, एक ग्लैंड है, सलाइवा क्या है, एक ग्लैंड है, ठीक है, यानी सलाइवा एक एंजाइम है, तो salivary gland से एक क्या डक्ट अराइज होगा, तो डक्ट में कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए या फिर डक्ट में कुछ जाके फंस जाए, तो जिसकी वजह से जो ऑब्स्ट्रक्शन अराइज होता है तो क्या होगा वहाँ पे सलाइवा का सिक्रेशन डिक्रीज होगा। यानी देखिए सलाइवा तो मतलब हमारा जो मतलब एल्वियोली सेल्स है वो मतलब सलाइवा तो सिक्रीट कर रहा है, बट ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से प्रॉपरली सलाइवा का सिक्रेशन हमारे माउथ में नहीं हो पा रहा है, यानी कि सिंथेसिस तो हो रहा है यहाँ पे सलाइवा में, सलाइवा का, बट सिक्रीशन नहीं हो रहा है। सेकंड है हमारा बेल्स पैल्सी, ठीक है, पैल्सी का मतलब होता है पैरालिसिस, तो paralysis of the facial nerve. अब देखिए फेशियल नर्व में पैरालिसिस की वजह से परमानेंट हाइपो सेलिब्रेशन कैसे हो गया, या फिर तो देखिए जो नर्व जो नर्व लाता है हमारे salivary gland को सिग्नल, तो वो किसके हेल्प से लाता है, वो फेशियल नर्व के हेल्प से लाता है, यानी कि फेशियल नर्व के थ्रू जो हमारा नर्व है वो सप्लाई करता है किसको, salivary gland को। तो जब फेशियल नर्व में पैरालिसिस हो जाएगा तो, तो उसकी वजह से हमारे जो salivary gland है उसको सिग्नल प्रॉपर नहीं मिल पाएगा हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम, तो जिसकी वजह से हम उसको बोलते हैं बेल्स पैल्सी, ठीक है। यानी कि यहाँ पे परमानेंट हाइपोसेलिवेशन हो गया, यानी कि सलाइवा का सिक्रीशन डिक्रीज हो जाता है या फिर बिल्कुल फिनिश हो जाता है। अब बात करते हैं कॉन्जेनाइटल एब्सेंस और hypoplasia of the salivary gland, ठीक है। तो कंजेनाइटल एब्सेंस और hypoplasia of the salivary gland, यानी कि हाइपोप्लेसिया का मतलब होता है इनकम्प्लीट डेवलपमेंट या फिर अंडर डेवलपमेंट, यानी कि जो हमारा salivary gland है उसका प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हो चुका है या फिर नहीं हो पाया, जिसकी वजह से सलाइवा सिक्रीशन जो है नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करते हैं हाइपर सेलिब्रेशन की, यानी कि excess secretion of saliva is known as the hyper salivation. बहुत ही सिंपल टर्म है। बात करते हैं कि कैसे, मतलब क्या होता है कि हाइपर सेलिब्रेशन जो होता है ये नॉर्मली फिजियोलॉजिकल कंडीशन में होता है और फिर कुछ पैथोलॉजिकल कंडीशन हो सकता है जिसमें हाइपर सेलिब्रेशन हो सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि फिजियोलॉजिकल कंडीशन में हाइपर सेलिब्रेशन कब होता है, ऑकर्स इन द प्रेगनेंसी. देखिए प्रेगनेंसी में भी क्या हो सकता है, हाइपर सेलिब्रेशन, ठीक है। अब हम बात करते हैं कुछ ऐसे पैथोलॉजिकल कंडीशन हमारे बॉडी में अराइज होते हैं जिसकी वजह से हाइपर सेलिब्रेशन होने लगता है, यानी कि सलाइवा का सिक्रीशन इंक्रीज होता है। तो देखिए उसको हम क्या क्या बोलते हैं, उस, उसको बोलते हैं कॉल्ड टाइलिज्म, सियालोरो सियालोरोइया एंड सियालोसिस, ठीक है। तो टाइलिज्म का मतलब क्या था, over production of the saliva. ये तो सिंपल है, यानी कि सलाइवा का प्रोडक्शन ही, जो मतलब सलाइवा का जो प्रोडक्शन है वही बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो जिसकी वजह से सिक्रेशन भी बहुत ज़्यादा होगा। तो ये केस टाइलिज्म में होता है। तो टाइलिज्म में क्या है, over production of the saliva, जिसकी वजह से more saliva secretion in the mouth, ठीक है। और दूसरा है सियालोरोइया। सियालोरोइया में देखिए क्या है, common problem in neurological impaired children और न्यूरल पैल्सी। क्या होता है, जो भी आप चिल्ड्रन देखे होंगे जैसे कि जिसको मेंटल रिटार्डेशन है, ठीक है दोस्तों, मेंटल रिटार्डेशन आप जैसे क्रोमोसोमल डिफेक्ट हो गया या फिर जेनेटिक डिफेक्ट वा, वाले डिजीज़ में कुछ आप देखे होंगे कि चिल्ड्रन को क्या होता है, न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम होता है। तो common problem in neurologically impaired children, ठीक है, जैसे कि डाउन सिंड्रोम वगैरह, डाउन सिंड्रोम वगैरह का जो चिल्ड्रन होता है, जिस सिंड्रोम, जिस चिल्ड्रन को डाउन सिंड्रोम है, या फिर कुछ और भी है, जैसे कि मैं आपको बताऊं तो उस टाइप के बच्चे में जिसमें न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम होता है तो उसमें हाइपर सेलिवेशन होता है, मतलब उसके माउथ में हमेशा सलाइवा का सिक्रेशन रहता ही है, ठीक है। उसके बाद है आपको सियालोसिस। तो सियालोसिस में क्या होता है, swelling of the major salivary gland. जो भी मेजर salivary gland है, कौन कौन से मेजर salivary gland है दोस्तों, पैरोटिड है, सबलिंगुअल है, सब मैक्सिलरी है। यानी कि जो हमारा मेजर salivary gland है इसमें इसका स्वेलिंग होता है। स्वेलिंग होने की वजह से जो हमारा एसिनर सेल्स है वो मोर सलाइवा का प्रोडक्शन करती है और जिसकी वजह से मोर सिक्रेशन होता है। तो तीन केस है पैथोलॉजिकल कंडीशन जो अराइज होता है जिसमें हाइपर सेलिब्रेशन होता है। फर्स्ट है टाइलिज्म, सेकंड है सियालोरिया एंड थर्ड है सियालोसिस। तो टाइलिज्म में over production of the saliva, sialorrhoea में क्या होता है, neurological impaired in the children, जिसकी वजह से न्यूरल पाल्सी, ठीक है, यानी कि न्यूरल पाल्सी मैं आपको बता चुका हूँ कि जो चिल्ड्रन जिसमें न्यूरोलॉजिकल डिफेक्ट हो या फिर कोई क्रोमोसोमल डिफेक्ट हो तो उस टाइप के बच्चे में हमेशा क्या होता है, सेलिब्रेशन, हाइपर सेलिब्रेशन होता है, यानी कि सलाइवा हमेशा, मतलब सलाइवा का सिक्रेशन हमेशा होता है। फिर है सियालोसिस, सियालोसिस में swelling of the major salivary gland. अब हम बात करते हैं दोस्तों other disorder of the salivary gland. ये तो हम हाइपो और हाइपर सेलिब्रेशन की बात की, अब बात करते हैं हम अदर डिसऑर्डर। तो अदर डिसऑर्डर में क्या क्या है, फर्स्ट हमारा है डूरलिंग, ठीक है। तो डूरलिंग देखते हैं, uncontrolled flow of the saliva outside the mouth, it is condition of ptyalism. Ptyalism वाला ही केस है। तो देखिए डूरलिंग में क्या होता है कि जैसे हम टाइलिज्म में पढ़ें कि टाइलिज्म में over production of the saliva होता है, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पे देखें टाइलिज्म में over production of the saliva, तो सेम थिंग डूरलिंग में होता है, uncontrolled flow of the saliva, यानी कि जो सलाइवा हमारे माउथ से बाहर की तरफ, मतलब बाहर की तरफ आउटसाइड फ्लो होता है उसका, ठीक है, बाहर की तरफ फ्लो होता है। फ्लो क्या मैं आपको बताऊं, एक तरह से जो हम उसको बोल सकते हैं सलाइवा का टपकना मुंह से, ठीक है, it is condition of, इसको हम टाइलिज्म का कंडीशन भी बोल सकते हैं। अब इसके कॉज क्या हो सकते हैं, because of excess production of the saliva. Simple से कॉज है कि excess production of the saliva का एक्सेस प्रोडक्शन है। अब सलाइवा के एक्सेस प्रोडक्शन होगा तो सलाइवा हमारे माउथ में ज़्यादा से ज़्यादा मतलब सिक्रीट होगा। अब बात करते हैं drooling occurs in the following condition, किस किस कंडीशन में। देखिए ड्रूलिंग कोई डिजीज़ नहीं है, ठीक है दोस्तों। ड्रूलिंग क्या होता है कि कुछ डिजीज़ होने के बाद ये एक पैथोलॉजिकल कंडीशन अराइज होता है, ठीक है दोस्तों। एक बार मैं आपको फिर से समझा दूं, कुछ ऐसे डिजीज हैं जैसे कि हमारे बॉडी में टॉन्सि मतलब टॉन्सिलाइटिस हो गया, फिर आपको पेरीटॉन्सिलर एब्सेस हो गया, या फिर डिफ़िकल्टी इन स्वेलोइंग। तो इस जो भी कंडीशन हम यहाँ बताएंगे तो इस कंडीशन में ड्रूलिंग होता है या फिर टाइलिज्म होता है। तो टाइलिज्म या फिर ड्रूलिंग एक टर्म है जिसमें more secretion of the saliva होता है, ठीक है। तो किस किस कंडीशन में या फिर किस किस डिजीज़ में ड्रूलिंग होता है, तो drooling occurs in the following conditions या फिर डिजीज। तो during teeth eruption in the children, जब बच्चों में क्या होता है, जब दांत या फिर टीथ का इरप्शन होता है तो उस टाइम ड्रूलिंग होता है, यानी मोर सलाइवा का सिक्रेशन होता है। सेकंड है टॉन्सिलाइटिस, टॉन्सिलाइटिस में भी होता है। फिर है पेरिस पेरी टॉन्सिलर एब्सेस, उस पेरीटॉन्स पेरी टॉन्सिलर एब्सेस में भी होगा। फिर डिफिकल्टी इन द स्वेलिंग, यदि आप आप किसी चीज़ को स्वेलो कर रहे हैं और स्वेलो नहीं कर पा रहे हैं तो उस टाइम भी more secretion of the saliva होता है। थर्ड फिफ्थ है हमारा nasal allergy in the children, children में जब नज़ल एलर्जी होता है तो उस टाइम भी more secretion of the saliva होता है, ठीक है दोस्तों। अब हम सेकंड बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये हमारा डिजीज़ है जो कि जिसको हम बोलते हैं मम्प्स, ठीक है। आपने मम्प्स बहुत ही कॉमन डिजीज़ है, आप इसको बहुत बार सुने होंगे, तो आज इसका आप पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए common acute viral infection in the parotid gland, ठीक है, ये पैरोटिड ग्लैंड का वायरल इन्फेक्शन होता है। सबसे पहले कहाँ होता है दोस्तों, पैरोटिड ग्लैंड में। कैसा होता है, वायरल इन्फेक्शन है, caused by the paramyxo virus. Virus का नाम क्या है, paramyxo virus. Common in the children and also occur in the adult. देखिए चिल्ड्रन में तो ये कॉमन है बट एडल्ट में भी पाया जाता है। Feature of mumps is the puffiness of the cheek due to swelling of the parotid gland. हम आपको पहले ही बता दिए कि पैरोटिड ग्लैंड का इन्फेक्शन या फिर पैरोटिड ग्लैंड में पैरामाइक्सो वायरस द्वारा जो अटैक होगा या फिर जो भी होगा तो उसमें क्या होता है, puffiness of the cheek. Parotid gland दोस्तों कहाँ होता है, चिक के जस्ट साइड में होता है। तो वहाँ पे क्या होगा, पफनेस, यानी कि हमारा जो चिक जो है गाल हमारा सूज जाएगा, उसमें सूजन आ जाएगी, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ बोल रहे हैं puffiness of the cheek due to swelling of the parotid gland. Fever, weakness, sore throat, ठीक है। तो उसमें उस टाइम फीवर भी होगा, थोड़ा वीकनेस होगा और थ्रॉट जो उसमें सोरनेस आ जाएगा। अब बात करते हैं हम mumps affect meninges, gonads and pancreas. तो कुछ कंडीशन जब सीवियर कंडीशन में क्या होता है, मम्स किस किस को अफेक्ट करेगा, अफेक्ट मेनाइंजेस, गोनेट्स और पैंक्रियास को। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं हमारा थर्ड जो हमारा <coughs> डिजीज़ है जॉग्रेन सिंड्रोम। ठीक है, तो जॉग्रेन सिंड्रोम की बात करते हैं तो Sjogren syndrome auto immune disorder which in which immune cells destroy lacrimal gland and salivary gland. देखिए ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जॉग्रेन सिंड्रोम, इसमें क्या होता है, salivary gland और लैक्राइमल ग्लैंड डिस्ट्रॉय हो जाता है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर में क्या होता है, यानी कि हमारे बॉडी का जो सेल है वो खुद अपने ही बॉडी के मतलब जो सेल्स है या फिर ग्लैंड्स उसको डिस्ट्रॉय करते हैं, यानी ऑटो इम्यून। ऑटो मतलब खुद का और इम्यून मतलब, मतलब इम्यून सिस्टम, यानी खुद का इम्यून सिस्टम जो है वो अपने ही बॉडी के पार्ट्स या फिर ग्लैंड्स या फिर सेल्स को डिस्ट्रॉय करते हैं। Destroy which which immune cells destroy the lacrimal gland and salivary gland. Common symptom of this syndrome is dryness of the mouth. ठीक है, माउथ हमारा ड्राई रहेगा। फिर है persistence of the cough, cough पर हमेशा मतलब हमेशा कफ रहेगा। ड्राइनेस ऑफ द आइज. ठीक है, एक सीवियर कंडीशन में क्या होता है कि जो हम जो वजाइना होता है वजाइना में भी ड्राइनेस रहता है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं in severe cases thyroid gland, blood vessels, brain ETC affected. तो जॉग्रेन सिंड्रोम में सीवियर केस में क्या होता है, थायराइड ग्लैंड, ब्लड वेसल्स और ब्रेन भी अफेक्ट होता है। तो जॉग्रेन सिंड्रोम क्या है, एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जिसमें salivary gland जो है वो डिस्ट्रॉय हो चुका है। ठीक है, अब बात करते हैं हम augmented secretion of the saliva. तो augmented secretion means if nerve supplying salivary gland are stimulated twice. देखिए ऑगमेंटेड का मतलब ही होता है मोर या फिर डबल, यानी कि जब नर्व सप्लाई डबल हो जाए, if nerve supply salivary gland are stimulated, मतलब देखिए नर्व सप्लाई तो डबल नहीं हो सकता है, ऐसा तो कुछ जादू नहीं हो जाएगा, बट क्या होता है स्टिमुलेट स्टिमुलेशन जो उसका ट्वाइस हो जाए, यानी जो उसको सिग्नल मिल रहा है वो ट्वाइस हो जाए, तो यहाँ हम उसी की बात करते हैं एगमेंटेशन। ठीक है, augmented if nerve supply salivary gland are stimulated twice, यानी कि लगभग दोबारा या फिर दुगना, जितना आप उसको सिग्नल स्ट्रेंथ मिल रहा है उसके जस्ट ट्वाइस मिले, किसको, nerve supply of the salivary gland को, तो there is excess secretion of the saliva, तो वहाँ पे सलाइवा का सिक्रेशन भी इंक्रीज होगा क्योंकि वहाँ पे ट्वाइस स्टिमुलेटेड है, मतलब स्टिमुलेशन कैसा है, दुगना है, पहले से ज़्यादा है, तो इसलिए यहाँ पे हम बोले augmented secretion of the saliva. अब पांचवा हमारा डिजीज है paralytic secretion of the saliva. देखिए दोस्तों, paralytic secretion of the saliva ये कोई डिजीज़ नहीं है, जबकि हम इसको एक्सपेरिमेंटली करते हैं। When the para parasympathetic nerve of the saliva gland is the cut experimentally, ठीक है, आ, क्या है कि जब हम जो पैरासिम्पैथेटिक नर्व सप्लाई है salivary gland को जो सप्लाई होता है उसको हम कट कर दें, ठीक है, एक्सपेरिमेंटली किसी एनिमल में, तो क्या होता है सलाइवा सिक्रेशन उस टाइम बॉडी में बहुत मतलब माउथ में हमारे बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, तो salivary secretion increases for the first three week, यानी अगले तीन हफ्ते तक जो सलाइवरी सिक्रेशन है वो इंक्रीज रहेगा एंड लेटर डिमिनिश्ड, बाद में वो क्या होगा, बिल्कुल फिनिश हो जाएगा या फिर डिमिनिश्ड हो जाएगा, यानी कि बाद में वहाँ पे सलाइवा का सिक्रेशन बिल्कुल रुक जाएगा, स्टॉप हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। लेकिन देखिए पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर के यदि आप कट कर देते हैं तो उसके कुछ दिन बाद यानी अगले थ्री वीक्स तक सलाइवा का सिक्रेशन तो होगा, बहुत ज़्यादा होगा, इंक्रीज हो जाएगा। अब क्यों इंक्रीज होगा, देखिए पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर को हम कट कर चुके हैं तो बचा क्या है, सिर्फ सिंपैथेटिक। तो सिंपैथेटिक क्या करता है, वो भी सलाइवा का सिक्रेशन को इंक्रीज करता है। तो सलाइवा कैसा उस टाइम सिंपैथेटिक में रिलीज होता है, तो म्यूकस टाइप विस्कस होता है और थिक होता है, ठीक है। तो यानी थिक या फिर विस्कस सलाइवा अगले तीन हफ्ते तक रिलीज होगा, मोर बहुत ज़्यादा रिलीज होगा एंड then later diminished, बाद में वो कैसा हो जाएगा, डिमिनिश्ड हो जाएगा या फिर फिनिश हो जाएगा। अब ज़्यादा सलाइवा का सिक्रेशन नहीं होगा, यानी कम हो जाएगा धीरे धीरे। Up to six week there is a finally stop the secretion of the saliva, यानी अगले छः हफ्ते में बिल्कुल फिनिश हो जाएगा, ठीक है, सलाइवा का सिक्रेशन। यानी पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर को आप कट करते हैं, पहले तो सलाइवरी सिक्रेशन इंक्रीज होता है अगले तीन हफ्ते तक, लेकिन धीरे धीरे वो क्या क्या होता है, स्टॉप हो जाता है, यानी सलाइवा बिल्कुल रुक जाता है, सलाइवा का सिक्रेशन बंद हो जाता है। कब तक, अगले छः हफ्ते तक, ठीक है। Increase secretion of the saliva after cutting of parasympathetic nerve is called the paralytic secretion. इसको हम बोलते हैं पैरालाइटिक सिक्रीशन, क्योंकि हम पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर कट कर दिए इसलिए हम इसको बोलते हैं paralytic secretion. When the parasympathetic cut, when the parasympathetic nerve cut then sympathetic nerve get hyper active. हम आपको पहले ही बताएं कि पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर को जब हम कट कर देंगे उसके बाद जो सिंपैथेटिक नर्व फाइबर है वो सिर्फ सिंपैथेटिक नर्व फाइबर को ही सेंट्रल नर्वस सिस्टम से सिग्नल मिलेगा, तो कैसा हो जाएगा, वो हाइपर एक्टिव हो जाएगा एंड रिलीज। यानी कि देखिए जहाँ पे दो सिग्नल लागे लाते थे, पहला सिंपैथेटिक लाता था, दूसरा हाइपर हाइपर दूसरा पैरासिम्पैथेटिक लाता था। तो जब आप पैरासिम्पैथेटिक को कट कर दिए तो सारा सिग्नल कहाँ से पास होगा, ओनली थ्रू सिंपैथेटिक से, ठीक है। तो हाइपर, तो उस टाइम क्या होगा, सिंपैथेटिक हाइपर एक्टिव हो जाएगा and release large amount of catecholamines, ठीक है। कैटकोलामाइंस क्या है, ये एक लोकल हार्मोन्स होता है कैटकोलामाइंस। तो कैटकोलामाइंस लार्ज अमाउंट में रिलीज होगा which induce the paralytic secretion, जिसकी वजह से पैरालाइटिक सिक्रेशन होता है, यानी कि मोर सलाइवा का सिक्रेशन होता है। अब हमारा सिक्स्थ डिजीज है सलाइवा का, कोर्डा टिम्पैनी सिंड्रोम। तो कोर्डा टिम्पैनी सिंड्रोम क्या है दोस्तों, किस characterised by sweating during eating. किसी किसी पर्सन में आप देखोगे कि जब वो ईटिंग करता है या फिर खाना खाता है तो बहुत ज़्यादा उसके फेस पर स्वेटिंग होने लगता है, ठीक है। तो वो उसका वजह है ड्यूरिंग ट्रॉमा और सर्जरी, ठीक है। मान लीजिए उसको कोई पहले ट्रॉमा हुआ होगा या फिर कुछ सर्जरी, तो some parasympathetic nerve of the salivary gland में भी डैमेज, ठीक है। तो जिसकी वजह से कुछ पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर जो है उसका डैमेज हो गया होगा। तो जब पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर डैमेज हो गया तो हमारे जो नर्वस सिस्टम है उसमें रिकवरी, मतलब जो जो भी नर्वस सिस्टम डिजनरेट हो जाता है तो वो कुछ टाइम बाद रीजनरेट होता है, यानी रीजनरेशन कैपेसिटी बहुत कम होता है बट थोड़ा लिटिल बिट होता है। बट मैं आपको बताऊं कि during regeneration of these nerve fiber, of these parasympathetic nerve fiber join nerve supply to the sweat gland. वो क्या करता है, जो पैरासिम्पैथेटिक है, पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर है जो कि इंजरी या फिर ट्रॉमा के दौरान डैमेज हो गया था, इंजरी मतलब डैमेज हो गया था, तो क्या होगा कि उसका रीजनरेशन होगा, मतलब कि वो दोबारा से ठीक है, तो क्या होता है कि जब वो दोबारा से रिकवर होता है तो वो नर्व फाइबर क्या होता है, पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर किसको ज्वाइन कर लेता है, जो नर्व जो नर्व सप्लाई स्वेट ग्लैंड को सप्लाई करता है, ठीक है। यानी कि स्वेट ग्लैंड जिसको, स्वेट ग्लैंड को जहाँ से इंफॉर्मेशन आता है उसी को ज्वाइन कर लेता है हमारा पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर, ठीक है। यानी कि जो पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर है किसका, salivary gland का, ठीक है, जो salivary gland तक पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर सिग्नल को लाता था सेंट्रल नर्वस सिस्टम से, वो अब किसको ज्वाइन कर चुका है, स्वेट ग्लैंड को। तो जिसकी वजह से then food placed in the mouth salivary gland secretion associated with the sweat secretion, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, जब भी हम प्लेस करते हैं फूड को अपने माउथ में तो पहले तो सलाइवा का सिक्रीशन होगा, क्योंकि जब कोई भी हम आ, मतलब फूड को अपने माउथ में रखते हैं तो उस टाइम सलाइवा का सिक्रीशन होता है। तो यहाँ पे क्या हमारा जो सिग्नल आ रहा है सेंट्रल नर्वस सिस्टम से पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर में, तो वो तो अब किसको ज्वाइन कर चुका है, स्वेट ग्लैंड को, ठीक है। तो जिसके वजह से हाँ, यहाँ पे क्या होता है, ये दोनों एसोसिएट हो जाता है विथ स्वेट सिक्रीशन। तो then food placed in the mouth salivary secretion associated with the sweat secretion, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं हम जीरोस्टोमिया के, ठीक है। जीरोस्टोमिया क्या, xerostomia dryness of the mouth also called the pasties और कॉटन माउथ इसको बोलते हैं। मतलब कि यहाँ पे हाइपोसेलिवेशन की बात हो रही है, ठीक है, हाइपोसेलिवेशन और absence of the saliva secretion, या फिर बिल्कुल ख़त्म हो जाए सलाइवा, या फिर उसका हाइपोसेलिवेशन, या फिर कम हो जाए सलाइवा का अमाउंट, तो जिसको हम बोलते हैं जीरोस्टोमिया। जीरोस्टोमिया का एक कंडीशन है। तो dryness of the mouth also called the pasties, और इसको कॉटन माउथ डिजीज भी बोलते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, यहाँ पे हमारा salivary gland का पूरा टॉपिक फिनिश फिनिश हो गया। अब हम नेक्स्ट अगला गैस्ट्रिक सिक्रीशन का, गैस्ट्रिक सिक्रीशन पर वीडियो लाएंगे। Thank you.